दब्रानगर में लगातार बिगरते जाम के हाला से कब मुक्ती मिलेगी इसका अंदाजा तो शायद ही कोई लगा पाए लेकिन सोशल मीडिया पर वारल हुए पुलिस कर्मियों के वीडियो में पुलिस कर्मियों द्वारा अग्रसिन चोराहे पर बेफिक्र होकर अलग-अलग स्थानों पर बेट कर ड्यूटी के दुरान टाइम पास करते नज़र आ रहे हैं वही मौके पर काफी जाम की स्तती बनी हैं बावजुदिस के पुलिस कर्मियों अपनी मस्ती में मस्त है दरतर डवरा शहर में जाम लगना एक आम बात हो गई है यदि कोई जल्दी में जाना चाहे तो इस रास्ते से वो मुम्किन नहीं है क्योंकि भिमराओं बेटकर चोरहे से लेकर माधवराथ सिंध्या चोरहे तक सती दिन छोटे बड़े वहनों से जाम लग जाता है जिसके बाद शहर से निकलना मुम्किन ही नहीं ना मुम्किन हो जाता है इसी को लेकर आज खबरबाण की टीम अगरिसन चोरहे पर जाम के हालत देखने ले पहुँची जहाँ पर पुलिस अधिकार्य द्वरा लगाए गई पुलिस कर्मियों की ड्यूटी ठीक तरह से नहीं की जा रही थी बलकि कोई दुकान में बेट कर मुबाइल चला रहा था तो कोई चोरहे पर मोटर साइकल पर बेट अपनी मस्ती में मस्त दिखाई दिया पुलिस कर्मियों का ये वीडियो वारल होने पन अगर पाली का प्रशाशन CMO प्रदीप कुमार भदोरिय द्वारा नगर पाली का टिम गठित कर शहर के बालाजी कॉम्पलेक्स के बाहर अव्यवस्थि धंग से लगी बाइकों को नगर पाली का के वहन में रखकर सीटी ठाने में रखवाई गई जहां सभी वहनों के चालन काटे गए और आगे से सभी को हिदायत दी गई पेनल्टी वी फाइन की गई है और आगे वी कारवाई निरिछन किया था वो चूकि बंद पाई गई थी तो इसको नोटिस जारी किया है अगर पाली का सीएमो द्वारा बाला जी कॉंपलेक्स के साथ साथ अनिप्रतिष्ठानों के मालिकों को इस संबंद में नोटिस देकर अफगत कराया कि तल घरों में अपनी पार्किंग की विवस्ता बना कर रखे और सड़क पर वहन ना लगाए यदि ऐसा करते वह पाई जाते हैं तो दुकान संचालों को पर भी जुर्माने की कारवाई की जाएगी ब्यूर रिपोर्ट कबरबार न्यूस डबरा